हेलो स्टूडेंट, बेटा आज हम हिंदी व्याकरण का चैप्टर करते हैं। वचन नहीं, लिंग। इसमें है जेंडर, जिसको लिंग को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? जेंडर। तो इसकी परिभाषा है, शब्द के जिस रूप से किसी संज्ञा के स्त्री या पुरुष जाति के होने का पता चलता है, उसे लिंग कहते हैं। लिंग कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, एक पुरुष और एक स्त्री। होने का जिससे पता चलता है उसको हम लिंग कहते हैं। जैसे यहाँ पिक्चर में दिखाया गया है, अध्यापक कक्षा में छात्रों को पढ़ा रहे हैं, तो अध्यापक, इससे इसका पता चलता है। सेकंड है, अध्यापिका कक्षा में पढ़ा रही हैं, मुर्गा बाग दे रहा है, मुर्गी दाना चुग रही है। ऊपर दिए गए चित्रों में अध्यापक मुर्गा शब्द पुरुष जाति का ज्ञान कराते हैं और अध्यापिका और मुर्गी शब्द स्त्री जाति का ज्ञान कराते हैं। लिंग के भेद होते हैं दो, एक पुल्लिंग और एक स्त्रीलिंग। पुल्लिंग किसे कहते हैं? पुरुष जाति का बोध कराने वाले शब्द को पुल्लिंग कहते हैं, जैसे दादा, माली, बूढ़ा, पंडित, बैल, कबूतर आदि। ऐसे स्त्रीलिंग किसको कहते हैं? स्त्रीलिंग, स्त्री जाति का जो बोध कराने वाले शब्द होते हैं उसको स्त्रीलिंग कहते हैं, जैसे दादी, मालिन, बुढ़िया, पंडिताइन, गाय, कबूतरी आदि। अब कुछ उदाहरण दिए गए हैं पुल्लिंग स्त्रीलिंग के, जैसे शेर, शेरनी, मोर, मोरनी, दादा, दादी। ये ऐसे ही एग्जाम्पल्स हैं, ये आपको रीडिंग करने हैं और इसको, इसमें से आपको ये सारा चैप्टर रीड करना है। और लास्ट में ये बताया गया है, आइए पाठ दोहराएँ, जिसमें छोटी छोटी टिप्स हैं, ये आपको याद करनी है। जैसे शब्द के जिस रूप से स्त्री अथवा पुरुष जाति का बोध होता है उसे लिंग कहते हैं। ऐसे ही पुरुष जाति का बोध कराने वाले शब्द को पुल्लिंग कहते हैं और स्त्री जाति को बोध कराने वाले शब्द को स्त्रीलिंग कहते हैं। ओके, बाय बेटा।